जय हिंद, मैं सौरभ और आप मेरे साथ जुड़ रहे हैं 6 जनवरी के सॉल्यूशन में, ठीक है। और आज का प्रश्न इक्यावन से शुरू होता है। आज का पहला प्रश्न है जीरो कॉमा एक कॉमा दो कॉमा तीन ऐसे ही नौ तक गया, उसका मानक विचलन प्रश्न में दिया हुआ के है, ठीक है। तो हमसे पूछा गया है कि दस कॉमा ग्यारह कॉमा बारह डॉट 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 उन्नीस का मानक विचलन क्या होगा, ठीक है, ये हमसे पूछा गया। अब एक बात ध्यान देंगे कि इसमें दो तरह के प्रश्न आते हैं, एक मानक विचलन के और एक माध्य विचलन के। यहां पर हमसे पूछा है मानक विचलन, क्या पूछा है? मानक विचलन। मानक विचलन निकालते कैसे हैं, ठीक है। तो इसमें जो भी संख्या हमको दी गई होती है, जैसे इसमें दिया हुआ है जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ तक, तो इसमें से कोई भी एक संख्या, चाहे आपको मानो जीरो, आपको मानो वन, आपको मानो टू, कोई भी एक संख्या उठा लीजिए और बाकी सभी संख्याओं में घटाते जाइए, ठीक है। तो जैसे हमने क्या किया कि हमने मान लिया कि वो संख्या हम ले ले रहे हैं चार, हमने क्या ले लिया चार, तो हमने जीरो से चार घटाया उसका स्क्वायर किया, एक से चार घटाया उसका स्क्वायर किया, दो से चार घटाया उसका स्क्वायर किया, तीन से चार घटाया, ऐसे ही डॉट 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 नौ तक घटाते जाएंगे, ठीक है। और बटे में दस माइनस एक लिखने का मतलब क्या है, ये बात आप थोड़ा सा गौर से सोचिएगा। ये टोटल संख्या हो जाएगी दस तक, जीरो से लेके नौ तक जाइएगा, एक से नौ तक नौ और जीरो से नौ तक जाइएगा तो ये टोटल संख्या हो जाएगी दस तक। लेकिन दिक्कत कहाँ है, फिर माइनस दस माइनस एक क्यों लिख रहे हैं? फॉर्मूला में आपको डायरेक्ट एन माइनस वन लिखा हुआ मिल जाएगा। क्यों होता है? क्योंकि बीच में आप एक जगह जाइएगा तो इसी में से संख्या लेकर के घटाए ना हम, तो एक बार जाइएगा जहां चार माइनस चार भी हुआ होगा तो चार माइनस चार क्या हो गया जीरो, वही वो वाली संख्या हमें काउंट नहीं करनी होती है, वो वाली संख्या हमें काउंट नहीं करनी होती है। इसी वजह से दस माइनस एक लिख करके और हम टोटल संख्या कितना एज्यूम करते हैं, नौ ही एज्यूम कर रहे हैं, ठीक। तो आप इस बात को उम्मीद करता हूं मैं कि समझ गए होंगे। अब यहां से जब आप कैलकुलेट कर रहे होंगे तो ये आया आपका ऊपर वाला टोटल वैल्यू बटा में संख्या कितनी हो गई नौ, तो टोटल वैल्यू आया आपका पचासी और ये संख्या हो गई नौ। जब आप इसको रूट से बाहर निकालेगा तो नौ रूट से बाहर निकलेगा तीन और ऊपर रह जाएगा रूट पचासी। तो के जो दिया था हमारे प्रश्न में कि ये जो मानक विचलन है उनका वैल्यू उसने के माना था, तो के बराबर कितना आ गया पचासी रूट, रूट पचासी बटे तीन, कितना आ गया रूट पचासी बटे तीन। उसी तरह से आगे कहा है प्रश्न में, प्रश्न में देखिए आगे क्या कहा है कि तो इतने का मानक विचलन के है तो दस कॉमा ग्यारह कॉमा बारह कॉमा तेरह ऐसे डॉट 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 उन्नीस तक का मानक विचलन हमसे पूछा गया। हमने आपसे पहले भी कहा कि मानक विचलन निकालने के लिए जो संख्या दी हुई है उसी में से कोई एक संख्या मान लीजिए। तो हमने इसमें से पंद्रह माना, उसमें से चार माना था, इसमें पंद्रह माना। आपको मन हो ग्यारह मानिए, बारह मानिए, दस मानिए, जो दिया हो उसमें से कोई एक मान लीजिए, ठीक। हमने पंद्रह से दस घटाया, फिर पंद्रह से ग्यारह घटाया, फिर पंद्रह से बारह, इसी तरह से बढ़ते जाएंगे और पंद्रह से उन्नीस को घटाया, ठीक। ऐसा करने के बाद अब नीचे आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि 10 से 15 गया 5, ये देखिए माइनस में आया या प्लस में आया कोई दिक्कत नहीं हो क्योंकि स्क्वायर लगा हुआ है, माइनस में भी आएगा तो उसको प्लस कर देगा वो। यहाँ घटाए 25 आया, यहाँ घटाए 16 आया, फिर आगे घटाएगा 9 आएगा, आगे घटाएगा 4 आएगा। ऐसी एक जगह आप देखिए, मैं ये जीरो आपको यहाँ दिखा दिया इसीलिए कि एक बार तो 15 और 15 भी घटा होगा तो 15 और 15 घटेगा तो क्या हो जाएगा जीरो। यही वजह है कि यहाँ पे हम माइनस एक कर देना है। टोटल संख्या तो आप गिन रहे हैं कितना कि 10 है, लेकिन वो टोटल 10 नहीं है, बीच में एक जहां जीरो हो गया उसका कोई सिग्निफिकेंस ही नहीं रहा, तो वो हो जाएगा एक कम। तो हमारे पास संख्या नीचे कितनी हो गई, जितना संख्या दिया उससे एक कम, यानी दिया हुआ टोटल संख्या 10 है लेकिन 10 ना होकर कितना हो गया 9। अब यहां भी जब इसको आप सॉल्व कर रहे होंगे इस वाले को तो आएगा पचासी रूट पचासी बटे तीन, क्योंकि नौ बाहर निकल जाएगा तीन हो जाएगा। अब बताइए कि ऊपर वाले में रूट पचासी बटे तीन का मान कितना आया था के, यानी रूट पचासी बटे तीन किसके बराबर के के। तो जब ऊपर वाले का मानक विचलन के आया था और इसका भी वैल्यू के के बराबर आ ही गया, तो इसका भी यानी ये वाला जो टर्म दिया हुआ था इसका भी मानक विचलन कितने के बराबर हो जाएगा के। तो इस तरह से हमारे प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा कि थोड़ा सा आपको अगर टफ लग रहा होगा, कोई नया चीज है, तो इसको दो से तीन बार देखिए, एक एक स्टेप को अपने कॉपी पे लिखिए और बेहतर तरीके से समझिए, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या बावन। ध्यान देंगे क्या दिया हुआ है, दिया है कौन पूर्ण वर्ग नहीं है। अब इसमें ऑप्शन देखेंगे, पहला ऑप्शन है सोलह हजार छः सौ इकतालीस, दूसरा है दो हज़ार पच्चीस, तीसरा अंठानवे सौ एक और चौथा है बारह सौ पचास, ठीक है। अब जैसे ही आपको बारह सौ पचास दिखा, अगर आप इसका जीरो साइड करेंगे तो आपके नज़र में आएगा एक सौ पच्चीस, और एक सौ पच्चीस जो है वो स्क्वायर नहीं है बल्कि क्यूब है, तो ऑप्शन से ही इस प्रश्न को बनाना पड़ेगा। तो आप इसी तरह से आप अपने ऑप्शन टारगेट करेंगे तो आपको आपका आंसर इजी मिल जाएगा। अदरवाइज दूसरा तरीका आपके साथ ये होगा कि आप एक एक ऑप्शन को चेक करेंगे, उसका वर्गमूल निकालेंगे और बनाएंगे, जैसा कि यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है। तो आप दोनों तरीका देख सकते हैं, ठीक है। बढ़ते अपने अगले प्रश्न संख्या तिरपन की तरफ। दिया हुआ है कि बारह सौ निन्यानवे के पावर टू है, उसका मान क्या होगा। तो ये तो आपको डायरेक्ट गुणा ही करना होगा, ठीक। तो इसका मान आपको हो जाएगा कितना, सोलह सतासी चार सौ एक, ठीक है। बढ़ते अपने अगले प्रश्न संख्या चौवन की तरफ। अगला प्रश्न है 2160 को ए बी सी में क्रमशः दो अनुपात तीन अनुपात पांच में विभाजित किया जाता है, तो ए और बी का अंतर क्या होगा। अब देखिए इसको बनाने के दो तीन तरीके हैं। सबसे बेहतर तरीका क्या होगा कि टोटल पैसा कितना है, तो टोटल पैसा है इक्कीस सौ साठ रुपए। कितना है, इक्कीस सौ साठ रुपए। और ये इक्कीस सौ साठ रुपए किसके बराबर है, तो दो अनुपात तीन अनुपात पांच के कुल योग के बराबर है। तो दो तीन और पांच जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा दस, यानी इक्कीस सौ साठ जो है वो दस के बराबर है।
इस दस के बराबर है इक्कीस सौ साठ। तो यहाँ पे हम बटे में दस लिख सकते हैं इसको, ये वाला दस जो है यहाँ पे लिख दी तो एक का मान पता चल गया। हमसे प्रश्न में पूछा कि ए और बी का अंतर, तो ए का अनुपात है दो और बी का अनुपात है तीन, तो इनका अंतर कितना हो गया एक, और यही अंतर का मान पूछा तो अंतर गुणा कर दी, तो एक का मान जब कटाएगा तो कितना आ जाएगा दो सौ सोलह, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका दो सौ सोलह। अगला प्रश्न है पचपन, पचपन प्रश्न है कि बारह, बीस और बयालीस का मसा क्या होगा। मुझे लगता है ये आप लोगों को आता होगा, ठीक। मसा आप निकाल लेंगे, इसका मसा आएगा दो, ठीक है, कितना आएगा दो आएगा। अगला प्रश्न है छप्पन, छप्पन प्रश्न संख्या है कि नौ से विभाज्य पहली पाँच धनात्मक सम संख्याओं का औसत क्या होगा। थोड़ा सा प्रश्न को ध्यान देंगे यहाँ पर कि पहली पाँच धनात्मक सम संख्याओं का, सिर्फ धनात्मक संख्याओं का कहता तो नौ, अठारह, सत्ताईस, छत्तीस, पैंतालीस ले लेते, लेकिन जैसे ही सम कह दिया और नौ से विभाज्य होना चाहिए, तो एक बात बताइए कि सम हो और नौ से विभाज्य हो, तो नौ, नौ से विभाज्य है लेकिन सम नहीं है, अट्ठारह है, सत्ताईस नहीं है सम, तो सत्ताईस छोड़ देंगे। इसीलिए यहाँ पे पहले मैंने अट्ठारह लिया, फिर छत्तीस, फिर चौवन, फिर बहत्तर और फिर नब्बे, और फिर ये टोटल संख्या कितनी है पाँच, पाँच से डिवाइड कर दीजिएगा, आ जाएगा आंसर आपका चौवन, और यही आपका आंसर हो जाएगा। बढ़ते अपने अगले प्रश्न संख्या संतावन की तरफ, ठीक है। तो अगला प्रश्न क्या है कि दो संख्या, दो रेखाएँ three x minus eight eight y बराबर सोलह तथा two x plus four y बराबर सिक्स है, ठीक। बिंदु ए और बी पर मिलती है, यानी ये दोनों रेखाएँ आपस में बिंदु ए बी यानी एक पॉइंट पर मिलती हैं, ठीक है। अब ए कॉमा बी देने का मतलब क्या कि वो एक क्वाड्रेंट पे मिल रहे होंगे, वो एक पॉइंट जहां की एक्स वाई प्लेन होगा उस पे मिल रहे होंगे, वही ए और बी का मान है। अर्थात हम अगर छोटे तौर पे समझें तो ऐसे समझ सकते हैं कि ऐसे मान लीजिए ये हमारा प्लेन है, इस पे दो रेखाएं मिल रही हैं, तो ये जो दो रेखाएं मिल रही हैं इस बिंदु पर, इस पॉइंट पे, तो ये कौन सा प्लेन है, ये एक्स और वाई प्लेन है। तो इसी पर अगर यहाँ मिल रहे हो, इसी का नाम मैंने ए कॉमा बी दिया, तो इसका मतलब अब क्या समझिएगा कि ए जो है वो एक्स वाला है और बी जो है वो वाई वाले का वैल्यू है, ठीक है। ऐसा क्यों कह रहा हूं जो मैं अभी आपको बताता हूं। अब देखिए आप इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कीजिएगा, जहां से कि आपको एक्स और वाई का मान पता चलेगा। तो दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, पहले या तो एक्स को या फिर वाई को बैलेंस करके उसको घटा कटा देते हैं, वही हमने यहाँ पे करा है। अब वाई को मैंने बैलेंस करने का काम किया है, तो ऊपर एट वाई है और नीचे कितना है, नीचे कितना है फोर वाई। तो अगर नीचे वाले में टू से मल्टीप्लाई कर दें दोनों तरफ तो ये कट जाएगा। देखिए तो टू से मल्टीप्लाई किए तो नीचे एट हो गया, यहाँ थ्री एक्स एट वाई, फिर four x eight y twelve, ये कट गया, ठीक है। और अब आपका क्या बचा, थ्री एक्स फोर एक्स, ये प्लस हो जाएगा सेवन, ये भी जोड़िएगा अट्ठाईस, एक्स का मान कितना आ गया चार।
अब इसी x का वैल्यू अगर रखिएगा किसी क्वेश्चन में, चाहे पहले में या दूसरे में, तो आपको किसका वैल्यू पता चल जाएगा, y का। तो y का वैल्यू कितना यहाँ पे आया, माइनस हाफ, और x का कितना आया, चार। हमने आपको पहले कुछ देर पहले बताया कि जो a और b दिया वो a और b कुछ नहीं है, बल्कि x और y के टर्म में ये इसका वैल्यू जानना चाहता है। तो x मान लें किसको, a को, क्योंकि जो पहले होता है वो x, जो बाद में वो y। तो a बराबर फोर, y बराबर a बराबर फोर और y की जगह पे है b, b बराबर कितना हो जाएगा, माइनस हाफ। अब हमसे देखिए पूछा था इसका मान, यानी a square minus four b square का मान, तो a का वैल्यू फोर है तो फोर का स्क्वायर कर दीजिएगा सोलह, माइनस फोर बी स्क्वायर, तो फोर का फोर रख दिया मैंने, b की जगह पे दिया माइनस हाफ, माइनस हाफ का स्क्वायर की जगह वन बाई फोर आ जाएगा, फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, तो ये सोलह और सोलह से एक यहाँ वाला, तो एक घटेगा कितना हो जाएगा पंद्रह। ये रहा आपका आंसर, ठीक है। बढ़िया, अपने अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या अंठावन। तो अगला प्रश्न है कि two plus tan sixty degree का मान क्या होगा। कुछ नहीं करना है इस प्रश्न में, टेन सिक्सटी का मान रख देना है। तो टेन सिक्सटी का मान होता है थ्री रूट में, ये बात आपको हमको लगता है याद भी होगा, तो two plus root three direct उसका यही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है A by B is equal to C by D is equal to E by F बराबर दो अनुपात तीन या दो बटे तीन हो, तो two A square minus three C square plus four E square बटा में two B square minus three D square plus four F square का मान कितना होगा। देखिए इस प्रश्न को देख के थोड़ा सा भी डरना नहीं है। ऊपर वाला जो है इसमें एक लाइन में अगर समझे तो ये कि ए का मान, सी का मान और ई का मान, तीनों का मान आपस में बराबर है, और वो मान अगर देखा जाए रेशियो के टर्म में तो कितना है, दो है। इसलिए बस एक लाइन में समझ लेना है कि ए का मान, सी का मान और ई का मान दो है, ठीक है। उसी तरह से बी डी एफ इन तीनों का मान आपस में बराबर है और ये कितना है, तीन है, यानी बी का मान भी तीन, डी का मान भी तीन और एफ का मान भी तीन। अब आइए अपने प्रश्न पे। तो एक बात बताइए, जब ए बराबर सी बराबर ई हो गया तो तीनों में से किसी एक को लिख लीजिए, ए बराबर ए यहाँ पर भी लिख लीजिए, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, या फिर तीनों जगह सी लिख लीजिए या फिर तीनों जगह ई लिख लीजिए, क्योंकि तीनों जब बराबर ही है तो कोई दिक्कत आपको नहीं होना चाहिए, या फिर तीनों के बदले में एक्स मान लीजिए, ठीक। तो हमने डायरेक्ट ले लिया कि अब जब बराबर है ये तो ये कुछ नहीं, ये कुछ नहीं, ये कुछ नहीं, तो दो तीन पाँच और चार, दो और तीन ये माइनस क्या है, तो माइनस एक, माइनस एक और चार कितना हो गया तीन, और हमको ए का वैल्यू कितना आया था, यहाँ से दो आया था, तो ये दो और दो का स्क्वायर कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा चार। तो वही मैंने यहाँ पे गुणा कर दिया। आप ऐसे भी अगर सॉल्व करके जाइएगा ना तो उतना ही आपको आएगा। अर्थात मैंने किया क्या था, तो ऐसे भी कह सकता हूँ कि मैंने मान लीजिए कि सबके साथ दो का स्क्वायर हो रहा था तो वही दो का स्क्वायर मैंने सबके साथ वाला चार कॉमन ले लिया था, अंदर सॉल्व किया तो आया तीन, तो तीन और चार कर दिया बारह, और फिर वही काम नीचे भी किया कि सबके साथ आ रहा था B square B square B square, यानी सबके साथ तीन का स्क्वायर आ रहा था, तो तीन का स्क्वायर नाइन कॉमन ले लिया मैंने, और फिर मेरे पास बचा इंटू तीन, तीन से तीन कट गया, चार बटे नौ हमारा आंसर आ गया, ठीक है। बढ़ते अपने अगले प्रश्न संख्या साठ के तरफ। अगला प्रश्न क्या है हमारा, कि x minus two और x minus three का मध्य अनुपाती x है तो x का मान बताइए। मध्य अनुपाती x है तो x का मान हमसे पूछा है। देखिए लिखने का तरीका क्या होता है, a upon B is to B upon C, ये मध्य अनुपाती ऐसे लिखा जाता है। अब इसमें देखिए फॉर्मूला क्या बनता है इसका, अगर आप थोड़ा सा मैच्योर होंगे तो ये एक दूसरे के साथ मल्टीप्लाई होते हैं, ये एक दूसरे के साथ, तो ऐसे हो गया बी स्क्वायर बराबर ए सी, और यही अगर आगे बढ़ेगा तो बी is equal to हो जाता है रूट ए सी। तो इसी को हम कहते हैं कि मध्य अनुपाती का फॉर्मूला है। ऐसा आपको कोई फॉर्मूला याद नहीं रखना, बस एक टर्म लिखने सीख जाना है, ठीक। अब वही काम हमने यहाँ पे किया है और ये हिंट भी मैंने इसीलिए यहाँ लिखा हुआ था, ठीक। अब देखिए मैंने क्या किया, इनको इनको मल्टीप्लाई करा दिया, इनको इनको मल्टीप्लाई करा दिया, ये इधर रहा एक्स स्क्वायर, इधर जब इनको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा x square minus three x minus two x plus six, ठीक है। और ये जब बात आई तो एक बात बताइए कि ये एक्स स्क्वायर इस एक्स स्क्वायर से कैंसिल हो जाएगा, इधर बचा minus three x minus two x, और ये सिक्स जो है इसको इधर लाए तो माइनस सिक्स हो जाएगा, तो ये माइनस इसका वाला और इसका वाला कैंसिल हो जाएगा, एक्स इक्वल टू कितना आ गया सिक्स बाई फाइव, ठीक है। जितना बात मैं बोलता हूं वो काम अपने कॉपी पे आप करेंगे तब जाकर के आपको बेहतर समझ में आएगा, क्योंकि उस समय आप कैलकुलेट कर रहे होते हैं और मैथ्स बिना कैलकुलेशन के चलेगा ही नहीं। अब देखिए अगला प्रश्न हमारा क्या है कि three root seven plus three four three, जैसा कि मैं देख पा रहा था उसमें, ठीक है, का वैल्यू 19.21 है, तो root under two fifty two plus twenty root seven का मान कितना होगा, यही हमसे प्रश्न में पूछा गया था, ठीक। अब एक बात तो मेरे दिमाग में खटक रहा है, आपके दिमाग में खटक रहा हो या नहीं, कि हमको ये वाला जो फ्रैक्शन है, ये वाला जो टर्म है, उसको कहीं ना कहीं रूट सेवन के टर्म में तोड़ के रखना होगा, तब भी जाकर के ये हमारा प्रश्न बन सकता है। और मैंने पहले भी आपसे कहा कि कोई भी प्रश्न हो पूछ क्या रहा है उससे जरूर तुरंत लिंक कर लीजिए, क्योंकि जब आप लिंक कर लेंगे तो आप इजीली आंसर तक पहुंचेंगे, ठीक है। तो यहां से थ्री रूट सेवन है, अब तीन सौ तिरालीस को तोड़िएगा तो आप देखे होंगे कि तीन सौ तिरालीस जो है वो सेवन का क्यूब है। क्या है? सेवन का क्यूब है। क्या है? सेवन का क्यूब है। तो सेवन का क्यूब है और ये तीन सौ तिरालीस भी सॉरी रूट के अंदर ही था प्रश्न में, एक बार मैं देख लूं, हाँ ये तीन सौ तिरालीस भी रूट के अंदर ही था। तो ये सेवन का क्यूब है, अब सेवन का क्यूब है और ये रूट के अंदर है, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, जरा बताइए तो इसको सेवन का क्यूब को कि सेवन का स्क्वायर इंटू सेवन, तो ये दो है तो एक बाहर आ जाएगा, तो ऐसा हो सकता है सेवन रूट सेवन, बिल्कुल हो सकता है। अब यहां से देखिए सेवन रूट सेवन ये हो गया, थ्री रूट सेवन ये हो गया, दोनों को जोड़िएगा ten root seven is equal to nineteen point two one, root seven का मान कितना आ गया nineteen point two one upon ten. मैंने पहले भी कहा था कि रूट सेवन इधर दिख रहा है, इसका मतलब कहीं ना कहीं इधर से हमको रूट सेवन का वैल्यू लाना ही होगा, ठीक। अब वही काम देखिए रूट अंडर 252 के साथ भी हुआ है कि 252 को अगर कीजिएगा ब्रेक ब्रेक कीजिएगा तो 36 इंटू सेवन होगा, ठीक। और 36 जो है 6 का स्क्वायर रूट है तो 6 बाहर निकल जाएगा यहां से और आ जाएगा रूट अंडर सेवन। तो इधर से आप देख रहे होंगे अगर आप तो 20 और छः छब्बीस रूट सेवन हो गया, छब्बीस तो छब्बीस रह गया, रूट सेवन का वैल्यू हमने निकाल लिया, देखिए यहाँ पे, और ये यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो उनचास दशमलव नौ चार समथिंग आएगा। इसमें एक ही अंक तक मैं आंसर दे दिया, इसलिए उनचास दशमलव नौ आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। बढ़िए अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है 62। देखिए इस प्रश्न को आप बनाने के लिए ओरली बना सकते हैं, अगर थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा तब, अदरवाइज स्टेप वाइज भी मैंने यहाँ लिख रखा है। देखिए करेंगे क्या आप, जैसे जैसे मैं आपको बताते चल रहा हूँ, सबसे नीचे वाला टर्म पकड़िए, सबसे नीचे वाला टर्म क्या है ये, ठीक, यानी एक प्लस दो एक बटे दो है। इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा एलसीएम निकाल के तो आ जाएगा एक प्लस एक बटे दो को आप सॉल्व करते हैं तो कितना आता है थ्री बाई टू, कितना आता है थ्री बाई टू। अब ये जो नीचे टू है इसको उलट करके ले जाइए तीसरे नंबर पे, क्यों? क्योंकि आपको पता है कि ए बाई बी बाई सी और ये में होता है मेन बट्टा, जब ये हो जाता है तो ये उलट करके यहाँ जाता है, ठीक। उसी तरीके से यहाँ भी हुआ। तो अब एक बात बताइए कि इस टर्म पे आ गया थ्री आपके पास और ये टू ऊपर उलट के यहाँ पे चला गया। अब ये टू पर मल्टीप्लाई हो गया, यहाँ से आपके पास क्या है थ्री, तो अब आपके पास क्या बचा है two minus two by three बचा है। ये बात आप ध्यान रखेंगे, अपने दिमाग में कैलकुलेट करेंगे ये चीज। तो ऐसे जब कीजिएगा तो दो और तीन से गुणा होगा छः हो जाएगा, यानी इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा तो आएगा चार बट्टे तीन। अब आपका तीन कहाँ था, तीन आपका यहाँ था, चार कहाँ है, यहाँ है। अब इस तीन को उठा के ले जाइए इसके पास, तो तीन और तीन मल्टीप्लाई कर दिए तो कितना हो गया नौ, कितना हो गया नौ, कितना हो गया नौ। तो आपके पास एक टर्म क्या आया बताएंगे आप हमें, आपके पास एक टर्म क्या आया, तो आपके पास एक टर्म आया ऐसा एक प्लस चार, एक प्लस, आपके पास टर्म क्या आया एक प्लस नौ बटे चार, और आप कहां तक पहुंच चुके थे, यहां तक और यहां तक, ठीक। यहां जो आपका था चार था, तो इसको उठा के आप यहां ले जाइएगा, कब, जब सॉल्व कर लीजिएगा, तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा तेरह बट्टे चार आएगा, कितना आएगा तेरह बट्टे चार आएगा। और ये सारा चीज आपको अपने मुंह से करना है, ओरल करना है, ठीक है। अब देखिए यहां है आपका नौ और यहां था आप, ये आपका कितना आ गया, तो ये आया आपका तेरह बटे चार, ये आपका यहाँ पे चार पहले से रहा था, कितना था चार पहले से यहाँ आपका रहा था, उसको उलट करके आप ऊपर ले गए, ऊपर ले जाकर क्या कीजिएगा तो दो के साथ गुणा करा दीजिएगा। तो अब आपके पास एक ऐसा टर्म मिलेगा एक प्लस आठ बटे कितना आ जाएगा, बटे तेरह आ जाएगा, इतना आएगा, बिल्कुल आएगा। और तब अब आपके लास्ट स्टेज में आप हैं कितना, तो एक प्लस आठ बटे तेरह, यही आपका फाइनल यहां पे पहुंच चुके आप ये वाले टर्म में, ठीक है। नीचे तेरह बच रहा है, ऊपर आठ, यहाँ एक, तो यहां से कितना आ जाएगा आपका आंसर इक्कीस बटे तेरह। तो अगर आप ओरली करें तो इसी तरीके से आपको करते जाना है, जहां क्वेश्चन वहीं पे छोटा छोटा लिखते लिखते बन जाएगा तुरंत। या फिर दूसरा तरीका है कि यहां मैंने उसी को स्टेप वाइज लिख दिया, तो आप यहां से भी देख लीजिए, ठीक है। बढ़ते अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है तिरसठ नंबर, अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि इनमें से कौन सा पूर्ण संख्या नहीं है? छह बटे पाँच माइनस छह बटे माइनस दो छह बटे माइन छः माइनस अट्ठारह। तो देखिए ज़ीरो भी पूर्ण संख्या है और कोई भी अंक पूरा पूरा कट जाता है तो वो भी पूर्ण संख्या है। इसीलिए हम कहते हैं कि ज़ीरो से लेके अनंत तक की संख्याएँ पूर्ण संख्या है। तो इसमें एक ऐसा संख्या यही मिला है छः छः भागा पाँच जो पूरा पूरा नहीं कट रहा है, तो यही पूर्ण संख्या नहीं होगा, बाकी सारी पूर्ण संख्याएँ होंगी। बढ़ते अपने अगले प्रश्न संख्या चौसठ की तरफ। तो अगला प्रश्न क्या दिया हुआ है हमारा कि रूट अंडर चार का क्यूब प्लस पंद्रह का स्क्वायर और टोटल का होल क्यूब है, तो इसका मान हमसे पूछा हुआ है, ठीक है। अब आपको पता है चार का क्यूब चौसठ होता है और पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है, पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस। ये सब चीज आपको एकदम ओरली याद होना चाहिए। तो इसको जोड़िएगा तो टोटल हो जाएगा दो सौ नवासी और ये रूट के अंदर है, तो दो सौ नवासी को अगर आप स्क्वायर रूट से बाहर लाइएगा तो कितना हो जाता है सत्रह, क्योंकि सत्रह का स्क्वायर है दो सौ नवासी, और इसी का जब क्यूब कीजिएगा तो सत्रह का क्यूब होता है उनचास सौ तेरह, ठीक है। अगर आप ऑप्शन में इकाई में तीन ही दिया हो, केवल एक ही पे तीन हो, तब तो आपको बनाना ही नहीं है, डायरेक्ट हिट कर देना होगा। लेकिन इसमें सबके इकाई अंक पे तेरह है, तो आपको इसका क्यूब कम से कम बीस तक सबका स्क्वायर और सबका क्यूब आपको याद होना चाहिए। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न संख्या पैंसठ की तरफ। किसके तरफ? पैंसठ की तरफ। अगला प्रश्न क्या है कि two x square minus six x plus three बराबर जीरो हो तो one by alpha plus one by beta का मान क्या होगा। देखिए आपको सीधा सीधा कुछ दिया नहीं है यहाँ पे, ठीक है, लेकिन आप पहला काम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। तो इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो एलसीएम आ जाएगा अल्फा बीटा, तो ऊपर आ जाएगा बी अल्फा प्लस बीटा बटा में अल्फा बीटा। अब देखिए ये मूल है और इनका फॉर्मूला क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा। अगर इस टाइप में आपको टर्म दिया हुआ हो, यानी x plus x square plus b x plus c दिया हुआ हो, तो उस समय अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है माइनस बी बाई ए। क्या होता है? माइनस बी बाई ए। अब माइनस बी बाई ए होता है, क्या होता है? अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी बाई ए। तो माइनस पहले से और बी की जगह पे यही ना आपका वो टर्म है, देखिए तो x square plus b x plus c बराबर जीरो। तो ऐसा ये वाला दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा होगा आपको। तो हमने क्या कहा कि अल्फा प्लस बीटा बराबर हो जाता है माइनस बी बाई ए, तो माइनस और बी की जगह पे क्या दिया हुआ है माइनस सिक्स और ए की जगह पे क्या दिया हुआ है टू। तो यहां से ये माइनस माइनस प्लस हो गया और टू से गया तो थ्री, यानी कि हमारे पास कितनी वैल्यू हो गई डायरेक्ट अगर देखें तो ऊपर वाला वैल्यू ये जो अल्फा और बीटा वाला हो गया ये कितना हो गया था, तो ये हो गया था थ्री, और यहां से जब आप कैलकुलेट करेंगे सी का मान तो यहां से ये भी हो जाएगा थ्री, ठीक है। तो एक तो तरीका वो हो जाता है आपसे सॉल्व करने का। दूसरा तरीका देखिए क्या, यहां जैसे मैंने आपको डायरेक्ट फॉर्मूले से लिख दिया, क्या? Alpha plus beta minus B by A, क्या लिखा? Minus B by A. Alpha into beta क्या होता है? सी बाई ए, क्या होता है? सी बाई ए। अब ए से ए आप कैंसिल करा देंगे, ए से ए आप क्या करेंगे? कैंसिल करा दीजिएगा, ए से ए आप क्या करेंगे? कैंसिल करा दिए। तो अब यहां पे एक बात बताइए कि माइनस बी बराबर कितना दिया? माइनस सिक्स, ठीक। तो माइनस का माइनस रह गया, बी बराबर माइनस सिक्स, तो ये और ये प्लस हो गया, सी का वैल्यू कितना दिया? थ्री, तो यहां से कटाएगा, आंसर कितना आ जाएगा? दो। तो दोनों तरीके हैं आपके पास। जो पहला बता रहा था कि आप पहले अल्फा बीटा का मान यहीं पे रख लीजिए, एक तरीका वो, या फिर जब दोनों बराबर है तो ए कटा के लास्ट में मान रखिए, वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। बढ़ते अपने अगले प्रश्न संख्या छियासठ के तरफ। तो अगला प्रश्न संख्या क्या दिया हुआ है कि हमारे पास एक बहुभुज है, क्या है? एक बहुभुज है, और वो बहुभुज कैसा है? तो छह भुजाओं वाली बहुभुज है, ठीक, यानी एक षटभुज है हमारे पास। हमसे पूछा गया कि उसमें कुल कितने विकर्ण बनाए जा सकते हैं। जैसे आपके पास अगर एक आयत होता है तो इसमें दो विकर्ण बनता है, ठीक उसी तरीके से अगर आपके पास एक षटभुज है यानी छह भुजाओं वाली एक आकृति है तो उसमें कुल विकर्णों की संख्या क्या होगी। तो देखिए विकर्ण निकालने का एक फॉर्मूला होता है, आप याद रख लेंगे इसको फिलहाल के लिए कि n mi n into n minus three by two क्या होता है, n into n minus three by two. अब हमारे पास n क्या है, तो n भुजाओं की संख्या है, यानी n आकृति के भुजाओं की संख्या है। कैसी आकृति थी? षटभुज, यानी छह भुजाएं हैं, तो छह यहाँ पे इसलिए मैंने रख दिया, यहाँ पे देख रहे होंगे आप, और छह माइनस तीन तीन बटे दो, यानी टोटल नौ विकर्ण एक षटभुज में बनेंगे। उसी तरह से देख लीजिए इस पे, मान लीजिए एक वर्ग है हमारे पास, भुजाएं कितनी है? चार, तो चार रख दिया और फिर इंटू चार माइनस एक कर, चार माइनस तीन कर दिया बटे दो, ठीक है। तो चार माइनस तीन ये तो एक हो गया खत्म, ये दो से दो कटेगा, देखिए तो वर्ग में आ गया विकर्ण की संख्या दो। तो इसी तरीके से आप इस फॉर्मूले को पांच बार कम से कम जरूर बोलेगा, n into n minus three by two, n into n minus three by two, ये आपको याद हो जाएगा। और ये प्रश्न आएगा, अगर आपको विकर्ण नहीं याद रहेगा तब तो आप फंस सकते हैं। अगला प्रश्न है 67, ठीक है। तो अगला प्रश्न देखिए क्या दे रहा है कि तेरह पूर्णांक एक बटे दो प्रतिशत साधारण ब्याज पर एक धनराशि चार वर्षों में तीन हजार अस्सी रुपए हो जाता है, तो धनराशि क्या होगा। थोड़ा सा प्रश्न को टेक्निकली समझने का प्रयास कीजिए मेरे साथ साथ। कैसे कह रहा है कि साढ़े तेरह प्रतिशत के दर से कोई धनराशि आपको मान लीजिए दिया गया, कितने वर्ष के लिए? चार वर्ष के लिए। आप जब उसको लौटाने गए तो कुल तीन हजार अस्सी रुपये आप लौटा रहे हैं। इसका मतलब क्या कि जो पैसा उसने आपको दिया वो भी आप लौटा रहे हैं, प्लस में जो आपको इंटरेस्ट लगा है चार वर्षों का वो भी आप जोड़ के लौटा रहे हैं। तो आप केवल मूलधन नहीं लौटा रहे हैं, आप केवल ब्याज नहीं लौटा रहे हैं, बल्कि आप मूलधन और ब्याज दोनों को जोड़ के लौटा रहे हैं। और मूलधन और ब्याज दोनों को जोड़ देना क्या कहलाता है? मिश्रधन कहलाता है। तो यहां पे जो तीन हजार अस्सी रुपए आप उसको चार वर्ष के बाद लौटा रहे हैं वो क्या है आपका? मिश्रधन है। क्या है? मिश्रधन है। अब इसी मिश्रधन की सहायता से आपको अपना मूलधन भी निकालना होगा, आपको अपना साधारण ब्याज भी निकालना होगा, ठीक।
अब एक बात बताइए, इसको अगर मैं आपको फॉर्मूले से बताऊं तो फॉर्मूले से बताने पे होगा कि साधारण ब्याज निकालने के लिए क्या करेंगे, मिश्रधन से मूलधन घटाएंगे, हमको साधारण ब्याज मिल जाएगा, ठीक। तो प्रश्न में तो मूलधन दिया ही नहीं, सिर्फ मिश्रधन दिया, तो मूलधन मैंने मान लिया कि एक्स रहा होगा, तो यही मैंने साधारण ब्याज की जगह पे क्या लिख दिया, मिश्रधन माइनस मूलधन, तो साधारण ब्याज निकल गया। मूलधन की जगह पे एक्स लिख दिया, समय की जगह चार लिखा, दर की जगह सत्ताईस बटे दो लिख दिया। और यहां से ओवरऑल जब आप कैलकुलेट किए तो इतने लंबे चौड़े कैलकुलेशन के बाद आपको x का वैल्यू आ गया दो हजार रुपया। ये एक तरीका है जो आप अब तक करते आ रहे हैं बचपन से, ठीक है। लेकिन ये तरीका आपके एग्जाम के लिए यूजफुल एकदम नहीं है, क्योंकि ये क्वेश्चन मेरे हिसाब से छह से सात सेकंड का है, ठीक, और आप भी वो छह से सात सेकंड में कर सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे, थोड़ा सा प्रयास कीजिएगा सिर्फ। एक बात मैंने पहले भी आपसे कहा है कि जो मेरा अपना है, तो मूलधन आपका अपना होता है, ठीक है। जो आपका अपना है, क्रयमूल्य आपको आपका अपना होता है, तो जो आपका अपना होता है उसे आप हंड्रेड परसेंट मान लीजिए। कितना? हंड्रेड परसेंट मान लीजिए। एक बात आपको मैंने पहले भी बताया कि साधारण ब्याज हर वर्ष पे बराबर लगता है, चक्रवृद्धि ब्याज में ये चीज नहीं होती है। चक्रवृद्धि ब्याज में हर वर्ष आपका ब्याज बढ़ते जाता है। क्यों? क्योंकि उसमें ब्याज पे भी ब्याज लगता है। इस प्रश्न में हमारे साथ एक बेनिफिट ये है कि हमें हमारा चक्रवृद्धि ब्याज नहीं बल्कि साधारण ब्याज दिया। तो एक बात बताइए कि पहले साल साढ़े तेरह परसेंट, दूसरे साल साढ़े तेरह परसेंट, तीसरे साल साढ़े तेरह परसेंट और चौथे साल भी साढ़े तेरह परसेंट, यानी कि कुल अगर हम ब्याज, कुल अगर हम दर जानना चाहें तो कितना हो जाएगा, साढ़े तेरह में चार से गुणा कर दीजिएगा, कुल दर आपको पता चल जाएगा। यानी आपको जो पैसा उसने दिया होगा व्यक्ति ने, उस पर कुल दर कितना लिया, तो आप अपने इस साधारण दर की जो प्रक्रिया है इसमें चार से गुणा कर दीजिए, चार वर्ष का ये टोटल आपका दर पता चल गया। यानी कि अगर आप उस व्यक्ति से सौ रुपया लिए होंगे तो चार साल बाद उस सौ रुपए पे चौवन रुपए का आपको ब्याज देना पड़ा होगा। बात समझ में आ रही है? यानी कि सौ रुपये अगर लिए होंगे आप तो आपको चार साल बाद एक सौ चौवन रुपया उसको लौटाना होगा। अब आप, मुझे लगता है कि मेरी बात समझ गए होंगे। अब एक बात बताइए कि अगर आप सौ रुपया लिए होंगे तो एक सौ चौवन लौटा रहे हैं, तो मान लीजिए कि आप सौ ही लिए थे, ठीक, तो आपका टोटल मूलधन कितना हो गया, सौ प्रतिशत। आप उसको चार साल बाद लौटाने जाएंगे तो कितना, एक सौ चौवन प्रतिशत। और एक सौ चौवन जो मान दिया वो किसका दिया है, तीन हजार अस्सी के बराबर दिया है। यानी कि जो एक सौ चौवन है वो कितने के बराबर है, तीन हजार अस्सी के। तो एक कितने के बराबर होगा, बीस के। और टोटल मूलधन कितना है, हंड्रेड परसेंट। यानी आप उस व्यक्ति से कितना रुपया उधार लिए थे, तो सौ में बीस से गुणा कर दीजिएगा, दो हजार रुपया। यानी आप उस व्यक्ति से सिर्फ और सिर्फ दो हजार रुपया उधार लिए थे। तो ये जो तरीका है सबसे बेहतर तरीका है आपके लिए, बहुत कम समय में और बिना कैलकुलेशन के। आप देख लीजिए नीचे कितना कैलकुलेशन है, ठीक, तो बिना कैलकुलेशन के विद इन सेकंड पहुंचने का ये सबसे बेहतर तरीका था, ठीक है। बढ़ते अपने अगले प्रश्न संख्या अड़सठ की तरफ। अगला प्रश्न क्या है, कि हमारे पास कुछ सिक्के हैं जिनकी संख्या 480 है, ठीक है। वो सिक्के कैसे हैं? 50 पैसे, 25 पैसे और 10 पैसे के सिक्के हैं। इनका अनुपात दिया हुआ है पांच अनुपात तीन अनुपात एक। हमसे सिक्कों की संख्या पूछी गई है, ठीक है। अब एक बात ध्यान देंगे, यहाँ पे दो तरीके का प्रश्न बनता है एग्जाम में, आपसे दो तरीके का प्रश्न बनाएगा। एक यहाँ ऐसे ही अनुपात दे देगा जैसे इसमें दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे कहेगा कि 480 रुपया है, सिक्का नहीं है, रुपया है, ठीक, यानी अमाउंट दे देगा। तो उस स्थिति में 50 पैसे को आप एक्स बाई टू लिखेंगे, यानी कि आप 50 पैसे में कितना रुपया होता है, आधा रुपया, तो आप ऐसे लिखते हैं। मैंने पहले बताया भी ऐसा प्रश्न। अगर 25 पैसा कहेगा तो एक बट्टे चार लिखा जाता है, अगर 10 पैसा कहेगा तो एक बट्टा दस लिखा जाता है। क्यों? क्योंकि वहां हम पैसे को रुपया में बदल देते हैं, क्योंकि हमें टोटल अमाउंट रुपया में मिला होता है। जब बात कहेगा यहां पे रुपए की, तब की वो बात हो रही है। लेकिन इस प्रश्न में हमसे कहा कि टोटल हमारे पास ऐसे सिक्के हैं, रुपया कितना है किसी को पता नहीं है। हमारे पास क्या है, सिक्के हैं। अभी कितना रुपया है नहीं पता हम लोगों को, बाद में पता चल जाएगा, लेकिन अभी क्या है, सिक्का है। तो जब भी कहे कि सिक्के हैं तो सबको सिक्का में बदलिए। क्या कीजिए, सबको सिक्का में बदलिए। तो अब आप लिखते समय कतई भी एक्स बाई टू नहीं लिखेंगे, अगर पचास पैसा होगा तो टू एक्स लिखेंगे। क्या लिखेंगे, टू एक्स लिखेंगे। उसी तरीके से पच्चीस पैसा होगा तो वन बाई फोर नहीं, फोर एक्स लिखेंगे। दस पैसा होगा तो वन बाई टेन नहीं, टेन एक्स लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि सिक्कों की संख्या निकालनी है हमें। क्लियर है। अब इसमें अनुपात दिया था पांच अनुपात तीन अनुपात एक, तो पांच अनुपात किसका था, पचास पैसे का, मैंने इसके साथ गुणा कर दिया। तीन अनुपात था पच्चीस पैसे का, इसके साथ गुणा कर दिया, और एक अनुपात था दस पैसे का, इसके साथ गुणा कर दिया। तो x बराबर कितना आ गया, x बराबर कितना आ गया, पंद्रह। कितना आ गया, पंद्रह आ गया, क्योंकि इसको जोड़ करके चार सौ अस्सी से भाग दीजिएगा, पंद्रह आ जाएगा। अब बताइए कि पचास पैसे के सिक्के की संख्या कितनी, तो टेन एक्स, कितना, टेन एक्स, एक्स का वैल्यू कितना, फिफ्टीन, गुणा कर दीजिएगा तो पचास पैसे के सिक्के की संख्या कितनी, ये डेढ़ सौ, यानी कितना रुपया, पचहत्तर रुपया। ये आपसे अलग पूछा नहीं है कितना रुपया, ठीक है, सिर्फ आपसे सिक्के का अनुपात पूछा है। पच्चीस पैसे के सिक्के की संख्या कितनी, ट्वेल्व एक्स, कितना, ट्वेल्व एक्स। फिर इसमें पंद्रह से गुणा कीजिएगा एक सौ अस्सी, यानी कि ये कितना रुपया, पैंतालीस रुपया, ठीक है। अब उसी तरीके से दस पैसे के सिक्के की संख्या कितनी, टेन एक्स, कितना, टेन एक्स, पंद्रह से गुणा कीजिएगा डेढ़ सौ, यानी कितना रुपया, तो पंद्रह रुपया। यानी ये टोटल आपके पास कितने रुपए, तो साठ हो गया और ये सत्तर, एक सौ तीस, एक सौ पैंतीस रुपए आपके पास टोटल थे। तो रुपया तो आपसे पूछा नहीं, आपसे पूछा सिक्के का अनुपात, तो ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए।
बढ़ते अपने अगले प्रश्न संख्या 69 के तरफ। ऐसा प्रश्न मैंने पहले भी आपको तीन चार बार बताया, तो मैं चाहता हूं कि आप ये प्रश्न एक बार खुद से बनाइए, ठीक है। अगर आपसे नहीं बनता है, क्योंकि ये बहुत टफ प्रश्न नहीं है, देखिए मैं एक टर्म आपको तोड़ के सिखा देता हूं, ठीक है, क्योंकि जब तक आप सेल्फ प्रैक्टिस नहीं करेंगे ना, वो आपके पास चार्मिंग नहीं आएगी। जैसे ये टर्म मैं आपको तोड़ के दिखा देता हूं, क्या दिया हुआ है, root under seven plus four root three, यही दिया है ना। तो हमने आपको पहले ही बताया था कि रूट से बाहर निकलना है अगर, तो हमको इसको होल स्क्वायर के फॉर्मेट में ले जाना पड़ेगा। यानी ये जो अंदर बात दी हुई है इसको होल स्क्वायर के फॉर्मेट में ले जाना होगा। कैसे ले जाएंगे भाई, डायरेक्ट तो ले नहीं जा सकते। तो इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूले का ट्राई करना पड़ेगा। और वो आपको मदद कौन कराएगा, ये सिर्फ इकलौता टर्म। अब एक बात बताइए, इस टर्म को हम क्या करेंगे, टू ए बी के फॉर्म में तोड़ने का प्रयास कीजिए, two into A into B के टर्म में, ठीक है। जब टू ए बी के फॉर्म में तोड़ने का प्रयास कीजिएगा तो यहां चार से दो अगर हटा दीजिए तो बचा दो, और दो को रूट के अंदर उठा के ले जाइए, तो दो को रूट के अंदर उठा के ले जाइए तो चार हो जाएगा। यानी रूट के अंदर अब आपको क्या मिलेगा, चार गुणा तीन मिला। यानी कि अगर इसको अकेले अकेले लिखेंगे तो ऐसा लिख सकते हैं, रूट चार गुणा रूट तीन, यानी कि ए का वैल्यू रूट चार है और बी का वैल्यू रूट तीन है। तो यहां से अब आप बताइए कि रूट के अंदर आपको क्या मिल गया, रूट चार प्लस रूट तीन का होल स्क्वायर। अब ये बाहर निकल जाएगा, बाहर निकलेगा तो क्या निकलेगा, रूट चार प्लस रूट तीन, यानी इतने का वैल्यू कितना था, रूट चार प्लस रूट तीन। इसी तरीके से आगे वाले का निकालिएगा और इसी तरीके से आगे वाले का, ऐसे ही करके आप इसको बनाइए एक बार। अगर नहीं बने तो मैंने आपको अपना नंबर यहाँ पे दिया ही हुआ है, आप मुझे इसी नंबर पे इसी प्रश्न को व्हाट्सअप कर दिएगा, हम सॉल्यूशन दे देंगे। क्योंकि सॉल्यूशन बहुत बड़ा चीज़ नहीं है, सबसे बड़ा चीज़ है आपको क्या करना, सॉल्व करना। अगला प्रश्न, ये भी प्रश्न मैंने आपको पीछे बताया, ठीक, डेटा शायद एग्जैक्ट यही नहीं रहा था, वहां पे दो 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 शायद दिया हुआ था और यहाँ पाँच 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 दिया, कोई दिक्कत नहीं है। इसका फॉर्मूला मैं आपको एक बार फिर से रिमाइंड करा देता हूं, उस टाइम भी रिमाइंड कराया था क्या, कि यहाँ जो भी अंक दिया हुआ है, जितनी बार भी, चार बार, पांच बार, छह बार, पहले उनको गिन लीजिए कितनी बार दिया। जैसे इसमें दिया चार बार, हमने उसको गिन लिया। अब क्या करें, जो अंक दिया उसको बेस मान लीजिए, जैसे यहाँ पे पांच मैंने बेस मान लिया, ठीक, यहाँ पे जैसे मैंने लिखा है, ठीक, उसको बेस मान लिया। इसके बाद क्या करना है, मैं मान लेता हूं कि यहाँ एक्स दिया हुआ था, फॉर्मूला आपको पहले समझा लेता हूं, एक्स मान लिया, ठीक, इसके ऊपर रखना है टू, ये टू रखना है, यहाँ नंबर कुछ भी दिया हुआ है यहाँ पे उससे कोई मतलब नहीं है, यहाँ टू रखना है। आपने टू रखा, टू के पावर एन, टू के पावर एन, टू ही क्यों रख रहे हैं, क्योंकि हर जगह रूट चढ़ा है, क्या चढ़ा है, रूट चढ़ा है, और रूट का मतलब ही है पावर टू, ठीक है। <coughs> जैसे रूट पांच को वन बाई टू हम लिख लेते हैं, तो रूट हटाने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, टू से ऊपर और मल्टीप्लाई करके नहीं स्क्वायर करके रूट आप हटाते हैं, तो इसलिए हमने यहाँ पे क्या रखा, टू रखा। क्लियर है? अब कितनी बार ये टू होना चाहिए, तो ये कौन बताएगा, ये जितना बार पांच आया होगा वही एन का मान होगा। कितना बार आया था, चार बार, तो इस एन की जगह पे आप रखेंगे चार, जैसा कि आप यहाँ पे दिख रहा होगा आपको कि चार आपने रखा है। माइनस वन, तो माइनस वन कब करना है, जैसे यहाँ पे टू के पावर चार रखा है ना, तो टू के पावर जो चार का वैल्यू आएगा उसमें से माइनस वन कर दिया गया। जैसे टू के पावर चार का वैल्यू आएगा सोलह, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, और सोलह से घटाएगा कितना हो जाएगा पंद्रह, बटे में टू के पावर एन, टू के पावर एन यानी दो के पावर चार, क्योंकि पांच की संख्या चार बार आई है। तो यहां से आप अपना आंसर देख पा रहे होंगे कि पांच के पावर पंद्रह बटे सोलह आपका आंसर हो जाएगा। ठीक, इसको भी आप इस फॉर्मूले को ध्यान रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है कभी कभी के लिए नंबर सिस्टम में। बढ़ते अपने अगले प्रश्न संख्या इकहत्तर के तरफ। तो अगला प्रश्न है हमारा कि इक्यासी अनुपात एक, ठीक है, और फिर समानुपात का फॉर्म देखिए एक्स स्क्वायर अनुपात सत्ताईस दिया हुआ है, यानी यही वाला फॉर्मेट है। तो हमसे एक्स का मान जानना है उसको, कोई दिक्कत नहीं है, तिरछा तिरछे गुणा करें सत्तासी, सत्ताईस और इक्यासी को ले जाइए। अब एक बात बताइए, अगर आप तेज होंगे तो इक्यासी को तुरंत आप तोड़ दिए होंगे सत्ताईस और तीन के फॉर्मेट में, दो बार सत्ताईस आ गया यानी एक सत्ताईस बाहर और एक बार तीन है, इसलिए वो रूट के अंदर आंसर हो गया। तो आप कैलकुलेशन को फास्ट कीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न है, कह रहा है कि प्रश्न में हमसे क्या कहा है कि षटभुज के बाह्य कोण का मान कितना होगा। बहुत आसान प्रश्न है, मैंने आपसे पहले भी कहा कि अंतःकोण में तो थोड़ा सा दिमाग में लगाना है, क्योंकि अंतःकोण का फॉर्मूला क्या होता है आपको याद है, क्या फॉर्मूला होता है, N minus two into one eighty, ये अंतःकोण का कुल, ठीक, जैसे षटभुज के अंदर के कुल अंतःकोणों का मान कितना होगा तो इतना ही होगा। जैसे यहाँ छह रख दीजिएगा, छह माइनस दो की जगह चार गुणे कितना कर लीजिएगा एक सौ आठ, एक सौ अस्सी, यानी सात सौ बीस आ जाएगा आपका अंतःकोण का कुल मान। लेकिन प्रश्न हमसे पूछा है बाह्य कोण, तो हमने पहले भी आपसे कहा था कि कभी भी किसी भी बाह्य कोण निकालना हो और किसी भी बहुभुज को निकालना हो, चाहे वो चतुर्भुज हो, पंचभुज हो, षष्ठभुज हो, सप्तभुज हो, कोई भी हो, ठीक, तो आप 360 उनका बाह्य मान होता है, कुल बाह्य मान कितना होता है 360, और उसमें भुजाओं की संख्या से भाग दे दीजिएगा। जैसे षटभुज है तो 6 से भाग दे दीजिए 360, सप्तभुज है 7 से दे दीजिए, अष्टभुज है 8 से दे दीजिए, ठीक है, और वही आपका क्या हो जाएगा, एक भुजा का मान हो जाएगा। वही हमने यहाँ किया, 60 डिग्री आंसर है, ये मुझे लगता है आपको आता भी है। अगला प्रश्न है कि किसी त्रिभुज में दो कोणों का योग किससे अधिक नहीं हो सकता। तो देखिए अगर भुजा कहता तब तो भुजा का कॉन्सेप्ट है कि एक त्रिभुज बनने का सबसे बड़ा क्राइटेरिया यही है कि दो भुजाओं का सम, जैसे मान लीजिए इसको ए मान लिया, इसको बी मान लिया, तो दो भुजाओं का सम तीसरी भुजा से बड़ा होना चाहिए, यानी ए और बी को जोड़ने पे जो मान है वो सी से ज्यादा आना चाहिए। या फिर एक कॉन्सेप्ट और है कि दो भुजाओं का अंतर, कोई भी दो भुजा मान लीजिए ए और सी हमने ले लिया, तो इन दो भुजाओं का मान आपस में घटाने पर सी बी से छोटा आना चाहिए। ये भुजा के लिए, लेकिन त्रिभुज में कोण के लिए एक ही कॉन्सेप्ट है और वो सिर्फ ये है कि तीनों कोण का मान 180 डिग्री बराबर होना चाहिए। बाकी कौन कोण कितना डिग्री होगा इससे कोई मतलब नहीं होता, कौन कोण कितना डिग्री होगा इससे कोई मतलब नहीं होगा। था तो इस प्रश्न का ही का आंसर हो जाएगा नन ऑफ this, ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता। अगला पढ़ते हैं प्रश्न संख्या चौहत्तर। प्रश्न संख्या चौहत्तर है रूट अंडर नौ प्लस पाँच गुणे जीरो दशमलव जीरो आठ पाँच बटा में जीरो दशमलव जीरो जीरो एक सात गुणा जीरो दशमलव एक नौ। ये है, इसी को सॉल्व करना है। तो एक बात देखिए, इस प्रश्न को अगर आप दिमाग से सॉल्व करना चाहते हैं बहुत जल्दी, तो क्या करें कि जब भी आपको दशमलव का प्रश्न है, ऊपर में दशमलव की संख्या गिन लीजिए, तो तीन इसमें और एक इसमें, टोटल कितना चार संख्या है। जब बीच में गुणा हो तो वो संख्या डायरेक्ट जुड़ जाएगी, ठीक। तो कितना हुआ, तो तीन और एक चार, यानी दशमलव के दशमलव कितने अंक के बाद होगा ऊपर में, चार अंक के बाद। नीचे में कितने अंक के बाद होगा, छह अंक के बाद। तो चार से चार अंक तक कैंसिल करा दीजिए, तो दो अंक तक नीचे में अभी और भी दशमलव बचा है, यानी कि नीचे में अभी दशमलव दो अंक तक बचा है। अब उस दो अंक को ये नीचे में अगर मान लीजिए यहाँ बचा है तो यहाँ सौ आता है, यही सौ ऊपर उलट के यहाँ चला जाएगा, ठीक, जो कि मैंने यहाँ पे लिख रखा है, ठीक। अब इसके बाद सत्रह से पचासी को कटा दीजिए, उन्नीस से पचानवे को कटा दीजिए, पाँच पाँच और सौ, पच्चीस सौ का स्क्वायर रूट कितना आ जाएगा, आपका हो जाएगा आंसर पचास। तो ये तरीका था आपको इस प्रश्न को सॉल्व करने का, ठीक है। और इस तरीके से कुल जो प्रश्न है उनका सॉल्यूशन आपके पास है। इस सेट में मैं देख रहा हूं लास्ट में सौ के बाद कुछ दो तीन प्रश्न, जैसे प्रश्न संख्या 105, 7, इस तरह के तीन चार प्रश्न हैं, ठीक, जो कि और भी दिए हुए हैं, लेकिन मैं जो आपका ओएमआर सेट देख पा रहा हूं उसमें कुल सौ ही प्रश्न का जगह है, इसलिए मैंने बाकी के इन प्रश्नों का सॉल्यूशन नहीं दिया। अगर आप अपने एग्जाम में इन प्रश्नों को सेट बनाते समय बना देंगे तो आपको इसका सोल्यूशन तो मिल नहीं पाया, ठीक। तो आप मुझे वो प्रश्न फोटो खींच करके भेज दीजिएगा। मुझे लगा कि ये ऐसे ही दिया हुआ है, इसलिए मैं इसका सोल्यूशन फिलहाल नहीं दे रहा, ठीक है। अगर आप में से किसी को भी इसका सोल्यूशन चाहिए होगा तो आप मुझे वो मैसेज कर देंगे, मैं आपको पर्सनल सोल्यूशन दे दूंगा। फिर मिलेंगे अगले सेट में, तब तक के लिए जय हिंद।